नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है छह दिसंबर, मंगलवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने मीडिया पर अपना फर्ज पूरा करने में विफल रहने का आरोप लगाते हुए कहा है कि अगर वो अपना धर्म नहीं निभाता है तो उसे इतिहास कभी माफ नहीं करेगा। सीएम गहलोत ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के सोमवार दोपहर में यहां विश्राम के समय आयोजित प्रेस वार्ता में ये आरोप लगाते हुए राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का मीडिया द्वारा साथ ही नहीं दिए जाने को लेकर नाराजगी जताई। उन्होंने कहा कि इस यात्रा का राष्ट्रीय मीडिया ने बहिष्कार कर रखा है। उन्होंने कहा कि संपादक और मालिक दबाव में हैं। उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ बैठे पत्रकारों की कोई गलती नहीं है, ये तो अपना धर्म निभाते हैं, लेकिन इनके मालिक और संपादक दबाव में हैं, जिन्होंने बहिष्कार किया है। करौली एसीबी की टीम ने सरमथुरा थाने में कार्रवाई करते हुए हेड कांस्टेबल हरिओम मीणा को बीस हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। करौली एसीबी के डीएसपी अमर सिंह के नेतृत्व में कार्यवाही की गई। हेड कांस्टेबल हरिओम मीणा को रिश्वत की राशि लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया है। एसीबी को डीजी बीएल सोनी ने मामले की जानकारी देते हुए बताया कि करौली के रहने वाले एक युवक ने हेड कांस्टेबल पर उसके भाई और दोस्त को झूठे मुकदमे में फंसाने की धमकी देने के चलते पचास हजार रुपए की रिश्वत मांगने की शिकायत दर्ज कराई थी। राजस्थान कांग्रेस के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा कि राहुल गांधी जिस उद्देश्य को लेकर भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं वो पूरा होगा। डोटासरा ने झालावाड़ में ही मीडिया से बातचीत में कहा कि महात्मा गांधी ने सबको साथ लेकर देश को आज़ादी दिलाई थी और आज राहुल गांधी भी देश में फैलाए जा रहे डर को दूर करने के लिए पैदल यात्रा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि देश में बेरोजगारी, महंगाई पर केंद्र सरकार का ध्यान नहीं है, लोकतंत्र की हत्या की जा रही है, संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग हो रहा है। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा सात राज्यों के 36 जिलों से गुजरकर 2800 किलोमीटर से ज्यादा का सफर तय कर राजस्थान की धरा पर झालावाड़ के रास्ते एंट्री मार चुकी है। राजस्थान प्रवेश के दौरान राहुल के साथ मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और सचिन पायलट भी थिरकते नजर आए, लेकिन यात्रा के दूसरे दिन सबकी सबसे ज्यादा चर्चा का विषय सचिन पायलट की टी शर्ट बन गई। दरअसल यात्रा ने मध्य प्रदेश से राजस्थान में प्रवेश किया तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से लेकर सचिन पायलट, भंवर जितेंद्र सिंह, गोविंद सिंह सरीखे नेता राहुल के साथ यात्रा का नेतृत्व करते नजर आए, लेकिन सबकी निगाहों को सचिन पायलट की टी शर्ट ने अपनी ओर खींचा। ज्यादातर नेताओं ने या तो सफेद टी शर्ट पहन रखी थी या कुर्ता, लेकिन पायलट की टी शर्ट पर एक संदेश था जो न सिर्फ राजस्थान के बल्कि पूरे देश के युवाओं के लिए था। धौलपुर में शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत प्रशासन की टीम ने बस स्टैंड के पास निजी ट्रेवल्स की बस से साढ़े चार क्विंटल मिल्क केक पकड़ा है। विभाग ने इसके सैंपल लिए हैं। उपखंड अधिकारी अनूप सिंह ने बताया कि नकली मावा से बना मिल्क केक जाने की सूचना मिली। इस पर टीम ने कार्रवाई करते हुए एक निजी ट्रेवल्स की बस की डिग्गी से कृष्णा फूड प्रोडक्ट मार्का लगा 436 किलोग्राम मिल्क केक पकड़ा। ये मिल्क केक 16 पेटियों में रखा था।
bikaner नगर निगम की ओर से जारी किए जा रहे एकल हस्ताक्षर पट्टों पर आयुक्त और महापौर में तकरार जारी है। जहां आयुक्त एकल हस्ताक्षर से जारी पट्टों को नियमानुसार बता रहे हैं, वहीं महापौर नियमों के विपरीत। ऐसे में आमजन में नगर निगम की ओर से जारी किए जा रहे पट्टों को लेकर असमंजस की स्थिति भी बन रही है। निगम एकल हस्ताक्षर से पत्रावलियों के निस्तारण में जुटा हुआ है, वहीं महापौर आयुक्त के इस निर्णय पर विरोध में अडिग है। जयपुर शहर में the Rajasthan state cooperative bank के एटीएम दो साइबर ठगों के निशाने पर है। शातिर चौदह दिन में चार एटीएम पर धावा बोल चुके हैं। ठग अमाउंट का कमांड देने के बाद मशीन की बिजली सप्लाई रोक देते हैं। इसके बाद चाबी से मशीन का ऊपरी कवर खोलकर नकदी निकाल लेते हैं। अपेक्स बैंक को इसकी खबर तब लगी जब रुपए डिलीवर नहीं होने को लेकर दूसरे बैंकों को मेल पहुंची। ये सभी वारदात अपेक्स बैंक के एटीएम पर ही हुई है, जिसमें मुख्यालय भवन का काउंटर भी शामिल है। सीसीटीवी फुटेज से वारदात का खुलासा हुआ है। सोशल मीडिया पर देसी जुगाड़ का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। इस वीडियो में एक ग्रामीण लड़का अपनी छह सीटर ई बाइक लेकर घूम रहा है। वीडियो में लड़का बता रहा है कि इस ई बाइक को तैयार करने में मात्र दस हजार रुपये का खर्च आया है। ये जुगाड़ सिंगल चार्जिंग में 150 किलोमीटर तक की दूरी तय कर सकती है, जिसका आठ से दस रुपये खर्च आता है। ई बाइक पर एक साथ छह सवारियां बैठ सकती है। देसी जुगाड़ में वीडियो को शेयर करते हुए उद्योगपति आनंद महिंद्रा भी इसकी तारीफ करने से खुद को रोक नहीं सके। महिंद्रा समूह के चेयरमैन आनंद महिंद्रा ने अपने सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर करते हुए लिखा, मैं हमेशा से गांव में होने वाले आविष्कारों से प्रेरित होता हूं। छोटे मोटे बदलावों के बाद इस बाइक को ग्लोबल स्तर पर लाया जा सकता है। यूरोप के भीड़भाड़ वाले टूरिस्ट केंद्रों पर इस बाइक को बस टूर की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। sriganganagar में यूरिया की कमी को लेकर मचे बवाल के बीच राज्य सरकार ने दावा किया है कि प्रदेश में वर्तमान में तिरानवे हजार टन यूरिया सभी जिलों में उपलब्ध है। sriganganagar में सबसे अधिक यूरिया का स्टॉक उपलब्ध है। कृषि आयुक्त कानाराम ने बताया कि केंद्र सरकार की ओर से यूरिया एवं डीएपी का राज्यों को माहवार एवं कंपनीवार आवंटन किया जाता है। राज्य सरकार द्वारा प्राप्त आवंटन एवं जिलों की मांग के अनुसार जिलेवार आपूर्ति योजना तैयार कर उर्वरकों का वितरण करवाया जाता है। कृषि विभाग के अधिकारियों के मुताबिक इस वर्ष रबी सीजन के लिए केंद्र सरकार की ओर से चौदह लाख पचास हजार मीट्रिक टन यूरिया की मांग स्वीकृत की गई थी, जिसके तहत अक्टूबर व नवंबर माह में नौ लाख मीट्रिक टन आना था, लेकिन अभी तक सात लाख सत्तावन हजार मीट्रिक टन की आपूर्ति हुई है। राजस्थान में चल रहे न्यायिक कर्मचारियों के आंदोलन को अब देश भर के अधीनस्थ अदालतों से समर्थन मिल रहा है। ऑल इंडिया अधीनस्थ कोर्ट ऑफ एसोसिएशन के राष्ट्रीय महासचिव संजय सुरोठिया ने सीजेआई और चीफ जस्टिस राजस्थान को पत्र लिखा है। इस पत्र में कहा गया है कि यदि सुभाष मेहरा के मामले में सात दिसंबर तक एफआईआर दर्ज नहीं होती है तो पूरे देश के अधीनस्थ अदालतों में कर्मचारी आंदोलन करेंगे। आपको बता दें कि संगठन के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हरमीत सिंह टिक्कू भी जयपुर में धरना स्थल पर पहुंचे और राजस्थान के कर्मचारियों के आंदोलन को समर्थन देने की घोषणा की। वहीं सोमवार को प्रदेश भर में न्यायिक कर्मचारियों का आंदोलन और सामूहिक अवकाश जारी रहा। इस दौरान जयपुर में अधीनस्थ अदालतों के कर्मचारियों ने कलेक्ट्रेट सर्किल पर मानव श्रृंखला बनाई।
राजस्थान के भीलवाड़ा में तेरह करोड़ आठ लाख रुपए की लागत से नगर विकास न्यास द्वारा बनवाई जा रही पालड़ी पुलिया के क्षतिग्रस्त होने के मामले में तीन दिन बाद भी पुलिस के हाथ खाली हैं। भीलवाड़ा की कोठारी नदी पर केशव पोरवाल अस्पताल के निकट अजमेर की एक कंपनी द्वारा बनाई जा रही तेरह करोड़ रुपए लागत की पालड़ी पुलिया तीन दिन पहले सुबह क्षतिग्रस्त मिली थी। इस पर जिला कलेक्टर ने मौका मुआयना किया, तब नगर विकास न्यास के निर्माण शाखा के आला अधिकारियों ने जेसीबी से तोड़फोड़ की बात कही। राजस्थान सरकार के भिक्षावृत्ति मुक्त अभियान को सफल बनाने के क्रम में अजमेर में भी आगामी 15 दिसंबर तक भिखारियों के साथ समझाइश की जाएगी। जिला कलेक्टर अंशदीप ने बताया कि अजमेर शहर सहित उपखंडों के अधिकारी अपने अपने क्षेत्र में तीन चरणों में इस अभियान को अंजाम देंगे। पहले चरण में समझाइश, दूसरे चरण में चिन्हीकरण और तीसरे चरण में भिक्षावृत्ति में लिप्त व्यक्तियों को निरुद्ध करने का काम किया जाएगा। राजस्थान के उदयपुर में चल रही जी ट्वेंटी सम्मेलन के तहत विभिन्न देशों के शेरपा के प्रस्तावित कुंभलगढ़ दुर्ग भ्रमण के दौरान छह एवं सात दिसंबर को आमजन का कुंभलगढ़ दुर्ग में प्रवेश वर्जित रहेगा। विभाग के जोधपुर मंडल के अधीक्षण पुरातत्वविद डॉक्टर बीरी सिंह ने राजसमंद जिला प्रशासन एवं उपखंड अधिकारी कुंभलगढ़ को निर्देश दिए कि वे इसकी पालना सुनिश्चित कराएं तथा दुर्ग के आसपास संचालित सभी होटल संचालकों एवं टैक्सी मालिकों को भी पाबंद करें कि छह एवं सात दिसंबर दुर्ग भ्रमण प्रयोजनार्थ किसी भी आमजन की होटल में बुकिंग नहीं करें। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की आज 6 दिसंबर को राजस्थान में अजमेर दरगाह पुष्कर की प्रस्तावित धार्मिक यात्रा को लेकर बंगाल सरकार दल के साथ अजमेर प्रशासन ने दरगाह पुष्कर की रिहर्सल की और उनकी यात्रा के दृष्टिगत व्यवस्था के साथ साथ सुरक्षा प्रबंधन को भी देखा। सुश्री बनर्जी अजमेर आगमन से पूर्व किशनगढ़ हवाई अड्डे पर बंगाल सरकार के विशेष विमान से पहुंचेंगी और उसके बाद सड़क मार्ग से अजमेर आएंगी, जहां वे सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह शरीफ में जियारत कर मखमली चादर व अकीदत के फूल पेश करेंगी। इससे पहले वे उन्नीस सौ निन्यानवे में अजमेर दरगाह आई थी। राजस्थान के नगरीय एवं स्वायत्त शासन मंत्री शांति धारीवाल कोटा में रहकर पिछले दो दिनों से राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को सफल बनाने की तैयारी में लगे हैं। धारीवाल पिछले दो दिनों से लगातार कार्यकर्ताओं की बैठकें करके उन्हें श्री गांधी की यात्रा को सफल बनाने की तैयारियों में जुटने का आह्वान कर रहे हैं। उनके निर्देश हैं कि इस यात्रा को सफल बनाकर पार्टी के कार्यकर्ता अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन करें। ये सभी की जिम्मेदारी है कि एक अच्छे उद्देश्य के लिए कन्याकुमारी से कश्मीर तक निकाली जा रही श्री गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को सफल बनाया जाए। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।